सबसे पहले इस टाइटल को देखते हैं, सोलम प्रॉमिस। सोलम का मतलब होता है बहुत ही सीरियस, बहुत ही गंभीर, सिंसियर। तो एक तरीके से एक गंभीर और सीरियस वादा। There can be no further delay in restoring. Restore का मतलब होता है किसी चीज़ को पुनः बहाल करना, वापस उसे उसी अवस्था में लाना। स्टेटहुड का मतलब होता है राज्य का दर्जा। For Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir के लिए राज्य के दर्जे को पुनः बहाल करने में और ज़्यादा देरी नहीं हो सकती। फर्दर डिले का मतलब है कि भाई और ज़्यादा डिले नहीं किया जा सकता, जम्मू कश्मीर के राज्य के दर्जे को पुनः बहाल किया जाना चाहिए। The call by the Jammu and Kashmir lieutenant governor Manoj Sinha for restoration of statehood to the union territory must be seen. तो ये जो बात जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कही है, क्या कि वर्तमान में जम्मू कश्मीर जो कि केंद्र शासित प्रदेश है, इसे जो है राज्य का दर्जा इसका पुनः बहाल किया जाए, तो ये बात जो कही गई है मस्ट बी सीन, इसे देखा जाना चाहिए दोनों तरीके से, as both a demand from the newly elected regime, कि भाई एक तरह एक तो क्या है, न्यूली इलेक्टेड रेजिम का मतलब हुआ नई निर्वाचित सरकार, नई निर्वाचित व्यवस्था। तो एक तरीके से जम्मू कश्मीर की जो नई निर्वाचित सरकार है उसकी मांग के रूप में भी हमें इस चीज़ को देखना चाहिए कि भाई वे चाहते हैं जम्मू एंड कश्मीर को राज्य का दर्जा दिया जाए। एंड अ रीइटरेशन, रीइटरेशन का मतलब होता है किसी चीज़ को पुनः दोहराना, of the promise made by the centre. एक तरीके से केंद्र सरकार के द्वारा ये जो प्रॉमिस किया गया था, इस प्रॉमिस के दोहराव के रूप में भी, यानी कि केंद्र सरकार ने कहा था कि भाई जम्मू कश्मीर को स्टेटहुड दी जाएगी। तो गवर्नर मनोज सिन्हा के द्वारा ये जो बात कही गई है कि भाई जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा जो है दिया जाए, तो इसे हम दोनों रूप में देख सकते हैं। एक तो वहाँ की जो नई निर्वाचित सरकार है उसकी डिमांड के रूप में भी, और जो केंद्र सरकार ने प्रॉमिस किया था उस प्रॉमिस के दोहराव के रूप में भी। बीइंग होना, part of the lieutenant governor's customary address, address का मतलब होता है संबोधन करना, टू द असेंबली।
अब देखो, जो नई असेंबली निर्वाचित होती है, एक तरीके से नई विधानसभा निर्मित होती है, चुनी जाती है, नई सरकार बनती है, तो ये एक कस्टम है, प्रथा है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है उसे संबोधित करते हैं। इट ऑब्वियसली रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट का मतलब है दिखाना, दर्शाना, the demand of the new dispensation. Dispensation का मतलब है रेजिम, व्यवस्था, सरकार, headed by the national conference. तो कुल मिला के being part of the lieutenant governor's customary address to the assembly, यानी कि असेंबली को उन्होंने जो है संबोधित किया। तो ऑब्वियसली ये बात रिफ्लेक्ट होती है, ये बात जो है पता चलती है क्या कि नई जो सरकार है उसकी डिमांड है। किसकी है नई सरकार? नेशनल कॉन्फ्रेंस की। And is in accordance with, in accordance with का मतलब होता है के अनुरूप होना, के अनुसार होना। अ रिसेंट कैबिनेट रेजोल्यूशन, कि अभी हाल ही में कैबिनेट के द्वारा एक तरीके से जो निर्णय लिया गया उस निर्णय के अनुरूप भी यह बात प्रतीत होती है। एट द सेम टाइम, साथ ही साथ, the lieutenant governor also represents the president, कि जो गवर्नर हैं वे राष्ट्रपति को रिप्रेजेंट करते हैं। हु, हु यहाँ पे किसके लिए आया है? प्रेसिडेंट के लिए। एडमिनिस्टर्स ऑल यूनियन टेरिटरीज, कि राष्ट्रपति जो कि यूनियन टेरिटरीज को एडमिनिस्टर करते हैं, यानी कि उनके शासन को देखते हैं। तो एक तरीके से जो राष्ट्रपति हैं उसके ही रिप्रेजेंटेटिव होते हैं lieutenant governor. One can not forget that the union government had given a solemn promise to the Supreme Court. One का मतलब होता है कोई भी व्यक्ति, है ना, एक जनरल रूप में जब हम बात करते हैं तो हम प्रयोग करते हैं वन का। वन कैन नॉट फॉरगेट, कि कोई भी इस बात को नहीं भूल सकता कि जो यूनियन गवर्नमेंट है, union government had given a solemn promise, कि यूनियन गवर्नमेंट जो है उसने एक वादा किया था और बड़ी ही ईमानदारी से वादा किया था, किसके समक्ष? सुप्रीम कोर्ट के समक्ष, that Jammu and Kashmir which was downgraded. तो क्या बात कही थी केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कि जम्मू कश्मीर जिसको कि डाउनग्रेड करना, डाउनग्रेड करने का मतलब होता है किसी के दर्जे को या किसी के स्टेटस को कम करना। And divided into two union territories in August 2019, कि अगस्त 2019 में जम्मू कश्मीर के दर्जे को कम किया गया और इसे दो यूनियन टेरिटरीज में जो है बांटा गया।
will. तो इस जम्मू कश्मीर के संबंध में सुप्रीम कोर्ट के समक्ष यूनियन गवर्नमेंट ने यह प्रॉमिस किया था कि जम्मू कश्मीर जो है will get back its statehood, कि जम्मू कश्मीर जो है वापस अपने राज्य के दर्जे को प्राप्त करेगा। ऑल्दो यद्यपि नो टाइमलाइन वाज गिवन, हालाँकि कोई समय सीमा केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं बताई थी। The promise holds good, hold good इसका मतलब होता है टू बी ट्रू, सच होना, विथ ग्रेटर फोर्स नाउ, यानी कि ये जो वादा केंद्र सरकार ने किया था जम्मू कश्मीर के संबंध में, अब ये और भी ज़्यादा सत्य प्रतीत होता है। क्यों ऐसा? इसलिए as assembly elections have been held, कि जो असेंबली इलेक्शंस है जम्मू कश्मीर के उनको आयोजित किया गया, and a representative government installed, और एक प्रतिनिधित्व करने वाली सरकार जो है अब हमारे सामने है। जम्मू कश्मीर को जो है एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट मिल गई है। The assurance had been given during the course of the hearing. देखो the course of the hearing का मतलब है सुनवाई के समय, सुनवाई के दौरान। तो ये जो आश्वासन केंद्र सरकार की तरफ से दिया गया था सुनवाई के समय, on the validity of the presidential notification, validity का मतलब है वैधता, प्रेसिडेंशियल नोटिफिकेशन का मतलब है कि भाई राष्ट्रपति की तरफ से जो आदेश निकाला जाता है। एब्रोगेटिंग, एब्रोगेट का मतलब होता है समाप्त करना, खत्म करते हुए, समाप्त करते हुए। The state's special status under article 370, कि आर्टिकल 370 के तहत जम्मू कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस था उसको एब्रोगेट करते हुए प्रेसिडेंट के द्वारा जो है एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था। तो ये नोटिफिकेशन वैलिड था या नहीं था, इसकी सुनवाई के दौरान, and the adoption of the Jammu and Kashmir reorganisation act by parliament, और इसके साथ ही क्या किया गया था, एक तो ये आर्टिकल 370 को हटाया गया था, अडॉप्ट अपनाना, Jammu and Kashmir reorganisation act by parliament, संसद के द्वारा Jammu and Kashmir reorganisation act को जो है अपनाया गया था। तो इसके संबंध में कि भाई ये जो एक्ट पार्लियामेंट ने जो है अपनाया, 370 को राष्ट्रपति के नोटिफिकेशन से हटाया, तो ये वैलिड था या नहीं था, इसकी सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को आश्वासन दिया था जम्मू एंड कश्मीर के राज्य के दर्जे को पुनः बहाल करने का।
It was on the basis of this assurance कि ये जो आश्वासन केंद्र सरकार की तरफ से दिया गया था, इस आश्वासन के आधार पे ही जो सुप्रीम कोर्ट की बेंच थी उसने ये डिसाइड किया था कि it would not decide the question. Supreme Court की बेंच ने ये तय किया था कि भाई हम इस सवाल के संबंध में कोई डिसीजन नहीं देंगे। किस सवाल के संबंध में? वेदर कि क्या the states reorganisation into two union territories was permissible under the constitution, कि संविधान के तहत राज्य को पुनः से एक तरह से रीऑर्गेनाइज करना दो यूनियन टेरिटरीज के रूप में परमिसिबल। परमिसिबल का मतलब है कि भाई क्या संविधान इसकी इजाज़त देता है या नहीं देता है कि एक राज्य को जो है रीऑर्गेनाइज किया जाए टू यूनियन टेरिटरीज में। तो इस प्रश्न को डिसाइड न करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने कहा था, और किस आधार पे? इस आधार पे कि यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से सुप्रीम कोर्ट को ये प्रॉमिस किया गया था कि भाई हम जम्मू एंड कश्मीर के राज्य का दर्जा पुनः बहाल करेंगे। द रीजनेबली, रीजनेबली का मतलब है जो अप्रोप्रिएट लगे, वाजिब लगे। हाई टर्नआउट, हाई टर्नआउट का मतलब है बहुत ही ज़्यादा मात्रा में उपस्थिति। In the assembly elections had demonstrated, demonstrate का मतलब होता है प्रदर्शित करना। द फेथ रिपोज, रिपोज का मतलब है जताना, by the people of Jammu and Kashmir in democratic institutions, कि भाई बहुत ही ज़्यादा मतदाताओं की उपस्थिति हमें देखने को मिली जम्मू कश्मीर में जो असेंबली इलेक्शंस हुए। तो इस हाई टर्नआउट ने इस बात को डेमोन्स्ट्रेट किया, इस बात को प्रदर्शित किया, किस बात को, कि भाई जम्मू एंड कश्मीर के जो लोग हैं उन्होंने डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस में अपने फेथ को रिपोज किया है, यानी कि अपने फेथ को दिखाया है। एंड देयर डिज़ायर, और जम्मू एंड कश्मीर के जो लोग हैं उनकी डिज़ायर नज़र आती है, इच्छा नज़र आती है for a return to popular rule. Popular rule का मतलब हुआ यानी कि एक ऐसा शासन जिसे अधिकांश लोग पसंद करते हैं। तो जम्मू एंड कश्मीर के लोगों ने जो है डिज़ायर दिखाई किस चीज़ के लिए? पॉपुलर रूल के लिए, उसकी वापसी के लिए। वाइल, जबकि the removal of the states special status, जबकि जम्मू एंड कश्मीर का जो विशेष दर्जा है उसको रिमूव करना, उसे हटाना, मैं उसके हटाने से मैं continue to rankle for many. Rankle का मतलब होता है कोई चीज़ जो कि आपको लगातार परेशान करती है, है ना, जिसके कारण आपके मन में एक लंबे समय तक नाराजगी या गुस्सा बना रहता है।
तो जम्मू एंड कश्मीर का जो स्पेशल स्टेट है इसको रिमूव किया गया, ये कई लोगों के लिए लंबे समय तक एक परेशानी का कारण हो सकता है, है ना। वे जो है इस बात से जो है नाराज हो सकते हैं। फ्यू वुड डिसएग्री, फ्यू का मतलब होता है न के बराबर, डिसएग्री, लेकिन शायद ही कोई होगा जो इस बात से असहमत हो कि the restoration of statehood is a matter of priority for the people, कि जम्मू एंड कश्मीर जो है उसके राज्य के दर्जे को पुनः बहाल करना जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए एक प्रायोरिटी है, एक तरीके से ये प्रायोरिटी होनी चाहिए। The election of a new regime has strengthened democratic process, कि नए शासन को चुना, चुना जाना, the election of new regime यानी कि एक नई सरकार जम्मू कश्मीर के लोगों ने चुनी है और इस नई सरकार ने क्या किया है, स्ट्रेंथन्ड डेमोक्रेटिक प्रोसेसेस, कि इस नई सरकार ने क्या किया है, जो लोकतांत्रिक प्रक्रियाएं हैं उनको और मजबूती दी है। And there is really no reason और एक्सक्यूज, और वास्तव में कोई कारण नहीं है या किसी भी तरह का कोई बहाना नहीं है for any further delay in conferring. Confer का मतलब होता है प्रदान करना, देना, स्टेटहुड। और अब इस किसी भी तरह का कोई जो है एक्सक्यूज़ नज़र नहीं आता और ज़्यादा डिले जो है नहीं किया जाना चाहिए जम्मू एंड कश्मीर को स्टेटहुड देने में। There is some cause for concern, कि थोड़ा सा चिंता का कारण है किस बात को लेकर, ओवर द सिक्योरिटी सिचुएशन, कि सुरक्षा स्थिति के संबंध में कुछ कंसर्न है, सुरक्षा स्थिति के संबंध में जो है थोड़ा सा कंसर्न है। एज, ऐसा इसलिए, एविडेंस्ड, एविडेंस का मतलब है कि भाई जिसका प्रमाण आपने को देखने को मिला है, as evidenced by a spurt in militant attack. Militant का मतलब होता है हमलावर, हमला करने वाला, एक तरीके से आतंकवादी। कि भाई सिक्योरिटी सिचुएशन को लेके कंसर्न इसलिए है कि जो मिलिटेंट अटैक्स हैं उनमें स्पर्ट देखा गया है। स्पर्ट का मतलब होता है किसी चीज़ का इंक्रीज हो जाना, बढ़ जाना। तो जम्मू एंड कश्मीर में अभी हाल ही में जो है हमने आतंकवादी हमले देखे हैं। Both civilians and soldiers have been killed, कि इन हमलों में नागरिक और सैनिक दोनों जो है मारे गए। And many of the victims, victim का मतलब होता है दुर्घटना का शिकार व्यक्ति, पीड़ित व्यक्ति, were non local workers in the valley, कि ये जो जम्मू कश्मीर घाटी में ये जो हमले हुए, इन हमलों में ज़्यादातर जो विक्टिम्स थे वे नॉन लोकल वर्कर्स थे, यानी कि वे वहाँ के क्षेत्रीय निवासी नहीं थे।
द मोस्ट लाइकली, लाइकली का मतलब होता है कि भाई ऐसा होने की संभावना है। एक्सप्लेनेशन फॉर द एस्केलेशन, किसी भी चीज़ के एस्केलेशन का मतलब होता है उसका और बढ़ जाना। Is that militant groups want to create a sense of fear among non local workers, कि भाई ये जो हमले हुए इनका संभवतया जो एक्सप्लेनेशन दिया जा रहा है फॉर द एस्केलेशन कि भाई ये लगातार मिलिटेंट ग्रुप्स के द्वारा जो हमले बढ़ रहे हैं उसका कारण जो है वो ये है शायद कि जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, जो हमला करने वाले संगठन हैं, वे भय क्रिएट करना चाहते हैं किन लोगों के बीच, नॉन लोकल वर्कर्स के बीच। एंड प्रोवोक, प्रोवोक का मतलब होता है उकसाना, भड़काना। अब बैकलैश, बैकलैश का मतलब होता है प्रतिक्रिया फ्रॉम द सिक्योरिटी फोर्सेस। और जो आतंकवादी हैं या जो हमला करने वाले हैं वे चाहते हैं कि जो सुरक्षा बल हैं उन, उनको भड़काना चाहते हैं, वे उनको, उनकी तरफ से जो है प्रतिक्रिया चाहते हैं। वे चाहते हैं कि सुरक्षा बल जो है वे दमनात्मक कार्यवाही करें। हाउएवर, हालांकि, नाइदर एनी, नाइदर, नाइदर का मतलब होता है दोनों में से कोई भी बात नहीं। एनी स्पाइक, स्पाइक का मतलब होता है बढ़ोतरी, इंक्रीज इन टेरर अटैक्स, कि अब देखो दोनों में से एक भी कारण को जो है हम ठीक नहीं मान रहे कि आतंकी हमलों में वृद्धि, और न ही नॉर द फैक्ट, और न ही ये तथ्य that the ruling Bharatiya Janata Party at the centre, कि केंद्र में जो सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी है, could not realise its hope. देखो अपनी होप को रियलाइज करने का मतलब है कि भाई जो आपने उम्मीदें की थी वे उम्मीदें आपकी पूरी हो गई। Of being in power in Jammu and Kashmir, कि भाई केंद्र सरकार जो है यानी कि भारतीय जनता पार्टी जिसकी कि केंद्र में सरकार है, उसको ये उम्मीद थी कि वे जम्मू एंड कश्मीर में पावर में आएंगे, लेकिन उनकी ये उम्मीद पूरी नहीं हो पाई। तो इस तथ्य की बात कर रहे हैं हम। दूसरा तथ्य है हमारा कि टेरर अटैक्स में वृद्धि होना। तो ये दो, दोनों बातें हो गई। Should be seen as a possible reason, तो इन दोनों ही बातों को एक संभावित कारण के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए, यानी इन दोनों कारणों की वजह से डिले नहीं किया जाना चाहिए, देरी नहीं की जानी चाहिए, delay a positive decision on its statehood, यानी कि जम्मू कश्मीर के स्टेटहुड के संबंध में एक पॉजिटिव डिसीजन होना चाहिए और डिले का कारण जो है इन दोनों फैक्टर में से कोई नहीं होना चाहिए। The need for the elected regime to have its governance space expanded, यानी कि जो निर्वाचित सरकार है उसको ज़रूरत है किस चीज़ की, कि उसकी जो गवर्नेंस है, उसकी जो शासन है, यानी कि उसका शासन करने का जो भी अधिकार क्षेत्र है वो और ज़्यादा एक्सपेंड हो, और ज़्यादा बढ़े।
और वो कैसे बढ़ सकता है? By the benefits of full statehood, कि वो बढ़ सकता है by the benefits of full statehood, यानी कि जम्मू कश्मीर राज्य को, जम्मू कश्मीर को अगर राज्य का दर्जा मिलता है, फुल स्टेटहुड उसको मिलता है, तो इन फुल स्टेटहुड्स के बेनिफिट्स को पाके ही जो नवनिर्वाचित सरकार है उसका शासन करने का जो दायरा है वो और एक्सपेंड हो सकता है। तो कुल मिला के इस बात की ज़रूरत है, तो the need brooks no delay. तो ये ज़रूरत जो है, देखो ब्रूक का मतलब होता है अलाउ करना किसी चीज़ को, तो ये ज़रूरत जो है इस बात को अलाउ नहीं करती कि स्टेटहुड में और ज़्यादा डिले किया जाए, यानी कि स्टेटहुड में और ज़्यादा डिले नहीं होना चाहिए। तो ये था हमारा आज का एडिटोरियल।